Welcome to Stone Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। रेडी स्टार्ट। आज देवोत्थान एकादशी है। आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी से चतुर्मास निद्रारत भगवान विष्णु इसी देवोत्थान को जगते हैं। इस दिवस को तुलसी विवाह पर्व के नाम से भी जानते हैं। तुलसी का विवाह भगवान विष्णु के एक अवतार शालिग्राम से हुआ था। तुलसी लक्ष्मी रूपा हैं। इस अवसर से जुड़ा एक प्रसंग यह भी है कि जो कन्या सुख से वंचित हैं, उन्हें पूरे मनोयोग से तुलसी विवाह का आयोजन करना चाहिए। हिंदू तुलसी विवाह से ही समस्त मांगलिक कार्यों का आरंभ करते हैं। इसका फल गोदान से भी अधिक बताया गया है। तुलसी मूलतः वनौषधि है। इसके महत्व को अलग से रेखांकित करने की आवश्यकता नहीं है। कोरोना काल में जहां जीवन संकट में है, वहां तुलसी इम्यूनिटी बढ़ाने में बहुत सहायक है। आदि चिकित्सक धन्वंतरी ने इसके विषय में विस्तृत उल्लेख किया है, जिसे वन की घास समझकर लोग तुच्छ समझते थे, उन्हें देवताओं के स्वामी भगवान विष्णु की प्रिया का दर्जा प्राप्त है। तुलसी की पूजा का अर्थ ही उसके संरक्षण के संकल्प से जुड़ा है। पुराणों में उल्लेख है कि भगवान विष्णु ने जालंधर के वध के पूर्व उसकी पत्नी वृंदा के साथ छल से मानहरण किया था। वृंदा ने पतिव्रत के बल पर भगवान विष्णु के षड्यंत्र को भांप लिया और क्रोधवश उन्हें पत्थर हो जाने का शाप दे दिया, जिसके फलस्वरूप ब्रह्मांड में प्रलय की स्थिति बन गई। तब देवताओं और माता लक्ष्मी ने वृंदा से भगवान विष्णु को शाप से मुक्त करने का आग्रह किया। शाप मुक्त करने के बाद वृंदा अग्नि में समाहित हो गईं। उसी राख पर वृंदा तुलसी के रूप में प्रकट हुई। तब भगवान विष्णु ने कहा, मैं तुम्हें हमेशा अपने सिर पर धारण करूँगा और देवी लक्ष्मी की भांति तुम्हारा भी मान सम्मान रहेगा। तुलसी जीवन में जिस हरियाली एवं विभिन्न रोगों के क्षय का स्रोत है, उसका बखान जितना करें वह कम है। समय की मांग है कि आज प्रत्येक घर में तुलसी का पौधा अवश्य होना चाहिए। स्टॉप।